दोस्तों आज की इस वीडियो में हम किचन में यूज होने वाली सामग्रियों के बारे में हिंदी और इंग्लिश में जानने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। तवा, तवा को इंग्लिश में कहा जाता है गिर्डल, गिर्डल। दोस्तों अगले नंबर पर आता है चिमटा। चिमटा को इंग्लिश में कहा जाता है टंग्स, टंग्स। दोस्तों अगले नंबर पर आता है थाली। थाली को इंग्लिश में कहा जाता है प्लेट, प्लेट। और दोस्तों अगला आता है परात। परात को इंग्लिश में कहा जाता है प्लेटर, प्लेटर, प्लेटर। डोलची, डोलची को इंग्लिश में कहा जाता है मिल्क can, milk can. दोस्तों चूल्हे को इंग्लिश में कहा जाता है स्टोव, स्टोव। चम्मच, चम्मच को इंग्लिश में कहा जाता है स्पून, स्पून। अगले नंबर पर आता है दोस्तों कद्दूकस। कद्दूकस को इंग्लिश में कहा जाता है ग्रेटर, ग्रेटर। कांटा, जिससे दोस्तों आप मैगी वगैरह खाते हैं, कांटा को इंग्लिश में कहा जाता है फॉर्क, फॉर्क। प्याला, प्याला को इंग्लिश में कहा जाता है कप, कप। दोस्तों अगले नंबर पर आता है नींबू निचोड़ने वाला, लेमन स्क्वेजर, लेमन स्क्वेजर। दोस्तों अगले नंबर पर आता है चाकू। दोस्तों इसको इंग्लिश में कहा जाता है नाइफ, नाइफ। दोस्तों अगले नंबर पर आता है कढ़ाई। कढ़ाई को इंग्लिश में कहा जाता है वोक, वोक। दोस्तों अगले नंबर पर आता है डलिया, जिसमें आप बर्तन रखते हैं, प्लेट रैक, प्लेट रैक। दोस्तों अगले नंबर पर आता है भगोना। भगोना को इंग्लिश में कहा जाता है पोट, पोट। दोस्तों अगले नंबर पर आता है ढक्कन। ढक्कन, ढक्कन को इंग्लिश में कहा जाता है लिड, लिड। दोस्तों अगले नंबर पर आता है कलची। दोस्तों अगर आप जानते हैं कि कलची को इंग्लिश में क्या कहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। स्किमर, कलची को इंग्लिश में स्किमर कहा जाता है। दोस्तों अगले नंबर पर आता है खलबट्टा। खलबट्टा को इंग्लिश में कहा जाता है mortar and pestle, mortar and pestle. दोस्तों अगले नंबर पर आता है सिलबट्टा। सिलबट्टा को इंग्लिश में कहा जाता है ग्रिंडस्टोन, ग्रिंडस्टोन। दोस्तों अगले नंबर पर आता है हसिया। हसिया, हसिया को इंग्लिश में कहा जाता है सिकल, सिकल।
दोस्तों अगले नंबर पर आता है बेलन, जिससे आप रोटियां बेलते हैं। बेलन को इंग्लिश में कहा जाता है रोलिंग पिन, रोलिंग पिन। दोस्तों अगले नंबर पर आता है चकला, जिस पर आप रोटी बेलते हैं, पेस्ट्री बोर्ड, पेस्ट्री बोर्ड। अगले नंबर पर आता है आटा छानने की छलनी, इसको इंग्लिश में कहा जाता है सिफ्टर, सिफ्टर। अगले नंबर पर आता है चाय छानने की छलनी, टी स्ट्रेनर, टी स्ट्रेनर। छीलने वाला चाकू, जिससे आलू वगैरह छीले जाते हैं, पीलर, पीलर। दोस्तों अगले नंबर पर आता है कटोरा या कटोरी। कटोरा या कटोरी को इंग्लिश में बॉल कहा जाता है, बॉल। ये थे दोस्तों किचन में यूज होने वाली सामग्रियों के नाम हिंदी और इंग्लिश में। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।